Hello everyone, this video is on Moza Air 2S setting up और उसके डिफरेंट फीचर्स, उसके डिफरेंट मोड्स पे कैसे जाना है, ये सारी चीजें इस Video में हम आपको दिखाएँगे। दिस इज अ सिचुएशन जब ऑलरेडी Gimbal बैलेंस्ड है। इसका एक खासियत मैं बता दूँ कि Gimbal को एक बार, Air2S को एक बार बैलेंस कर लेने के बाद, इवन अगर आपने कैमरा को निकाल भी लिया बाहर और उसको दोबारा हैंड हेल्ड कुछ काम करना है, आपने काम किया, आपके, आ, मोनोपॉड पे भी रख के आपने काम कर लिया, शॉट्स ले लिए, उसके बाद दोबारा आपको Gimbal यूज करना है, आप इसको लगा दीजिए और लॉक कर दीजिए, ये दोबारा से रेडी है, आपको रीबैलेंस करने की कोई जरूरत नहीं। इसके अलावा इसमें और बहुत सारे फीचर्स हैं, मतलब ये फीचर लोडेड है, एक डिफरेंट रिवोल्यूशन है ऑल टुगेदर, बहुत सारे चेंजेस हैं। तो एक तो ये कि ये फुल्ली मेटल का एक Gimbal है, this is a full metal bodied gimbal. इसका अगर आप ग्रिप देखेंगे तो पूरी यहाँ से, अ, बॉटम से लेकर जहाँ पर इसकी एलसीडी है वहाँ तक इसकी पूरी ये रबर ग्रिपिंग है, तो आप अच्छी तरह से मजबूती से इसको पकड़ सकते हैं। इसका जो बैटरी बैकअप है वो 20 घंटे की है, 20 आवर्स ऑफ बैटरी सपोर्ट, और सिर्फ 2 घंटे के अंदर फुल चार्ज हो जाती है। बैटरी और बचाने के लिए बाई चांस होता है ना, कभी-कभी आप लगेज के अंदर लेके जा रहे हैं दूसरे इक्विपमेंट के साथ, तो बाई चांस पावर ऑन हो जाता है, तो बैटरी ड्रेन होने के चांसेस हैं। तो इसमें एक स्विच दी गई है, पहले आप इसको ऑन करेंगे, ऐसे लॉन्ग प्रेस से इसको ऑन करते हैं, तब जाके ये ऑन होगा। Now it is ready to you know basically आप इसको मेन से ऑन या ऑफ कर सकते हैं। हाँ, जो मेन मास्टर स्विच है इसको पावर ऑन पावर ऑफ करने के लिए यहाँ पर स्विच दी गई है। बट और इसको स्विच ऑफ करने के लिए आपको one time press and count 3, then press again, it gets switch off. अभी आप डायरेक्टली यहाँ से इसको ऑफ नहीं कर सकते हैं। So that was one part. इसके ऊपर बहुत सारे एक्स्ट्रा ऐसे ताकि आप एक्सेसरीज यूज कर सकें, इसलिए यहाँ पर एरीज और रोजेट पोर्ट है, यहाँ पर आपका cold shoe mount, M four mount, इसके नीचे आपका one by four socket, three by eight socket, ये सारे तरह के चीजें हैं ताकि आप, अ, कभी चाहे तो एलईडी लगाइए, कभी मॉनिटर लगाइए कोई, या फिर आप कुछ लाइट्स और लगाइए तो माइक्रोफोन लगा सकते हैं। तो डिफरेंट टाइप ऑफ पूरी सेटअप आप रेडी कर सकते हैं Air2S के साथ। वेल, बैलेंस हो जाने के बाद आपके Air2S में कई सारे ऐसे फीचर्स हैं, अ, मेन्यू के अंदर जो आपको बहुत हेल्प करते हैं समझने के लिए कि बैलेंस प्रॉपरली हुआ है नहीं हुआ है। So one of those is balance check. तो देखते हैं कैसे बैलेंस चेक किया जाता है। सो, मैंने अभी मेन ऑन करके रखे हैं, so now it will get switched on. Switched on होने के बाद I will go in the advanced menu, menu के अंदर I go in the advanced menu, advanced menu के अंदर Let me just check. ये गया advanced menu, this is advanced menu. Advanced menu में आई सी बैलेंस चेक सेकंड वाले लिस्ट में है। सो, मैं यहाँ पे जाके इसको एग्जीक्यूट करता हूँ and then the balance check will automatically happen. The gimbal itself is checking the balance कि ठीक है नहीं है, and it will let me know कि ये प्रॉपर इम्प्रॉपर या लेफ्ट की तरफ शिफ्ट है, राइट की तरफ शिफ्ट है, क्या करना है वो मुझे ये बता देता है। नाउ सेकेंडली मैं और एक चीज इसमें कर सकता हूं which is fine tuning of the motors power. Motors के सारे जो पावर है मैं उसको प्रॉपरली फाइन ट्यून करवा सकता हूं सो that मेरी ऑपरेशन बहुत ज्यादा स्मूथ हो। उसके लिए यहाँ पर शॉर्टकट बटन दी गई है, this is called auto tune feature. S button को मैं एक बार प्रेस करूंगा and the gimbal will, uh, automatically do the tuning. हर एक एक्सिस की ये ऑटोमेटिकली ट्यून कर रहा है। You have to wait for the while, you can not बीच में डिस्टर्ब नहीं करने वाला। So auto tuning is also done. So next काम मेरा क्या है, now this is very, uh, interesting. आप अगर मान लीजिए इसमें जैसे 500 ग्राम से लेकर 4.2 किलोज तक का वेट ये ले सकता है कैमरा। तो मान लीजिए आप मिररलेस यूज कर रहे हैं, या फिर मान लीजिए आप, uh, कुछ हेवी डीएसएलआर यूज कर रहे हैं, uh, फाइव डी मार्क फोर यूज कर रहे हैं, या फिर एक सिक्स डी या फिर D eight fifty heavier cameras भी यूज कर रहे हैं। सो आपको profile चेंज करना पड़ेगा। तो profile कैसे चेंज करना है वो एक बार देख लेते हैं। सिलेक्ट कैसे करना है कि कौन से, अ, कैमरा के लिए आप कौन सा profile सिलेक्ट करते हैं। प्रॉब्लम्स मैं पहले एक बार बता देता हूं आपको। अगर मान लीजिए आपने हेवी profile सिलेक्ट करके रखा है Gimbal के अंदर और आपने हल्का कैमरा उस पर लगा दिया which is not very heavy, तो आपका Gimbal वाइब्रेट करेगा। There will be a vibration problem, vibrate होना शुरू करेगा और काम नहीं कर पाओगे आप। सेकेंडली, अगर आपने सेटअप में, सेटिंग में उसको, अ, लाइट वेट, अ, कैमरा सिलेक्ट करके रखा हुआ है और आपने भारी कैमरा लगा दिया, सो होगा क्या कि आपका Gimbal स्लीप मोड पे चला जाएगा। Gimbal का कोई प्रॉब्लम नहीं है, this is just to save your motor, gimbal goes into the sleep mode. तो देखते हैं इसमें profile सिलेक्ट कैसे करते हैं। So first I have to go to the menu. Menu में जाने के बाद I will go in gimbal. Gimbal के अंदर I go to motor which is on the top, I select that. उसके अंदर है power, I select that. Power के नीचे है सेकंड लिस्ट, सेकंड में सेकंड ऑप्शन जो है वो है लेवल। लेवल के अंदर जाने के बाद I have these four options.
Ultra light, light, medium and heavy. So as per the camera जो मैं कैमरा एक्चुअली यूज करने वाला हूँ उसके अनुसार से I have to select. अगर मैं five D mark four type का कैमरा बिठाऊंगा which is about like with a heavier lens, तो मैं हेवी सिलेक्ट करूंगा। अगर मैं एट्टी डी टाइप का कैमरा लगा रहा हूं इस पे तो मैं लाइट सिलेक्ट करूंगा। अगर D eight fifty with fifty M M lens अगर मैं यूज कर रहा हूँ या फिर थर्टी फाइव पैंतीस एम एम लेंस के साथ मैं यूज कर रहा हूँ which is not a very heavy lens, तो मैं उसको मीडियम में भी रख सकता हूँ। So depends on the weight of the camera. अगर मैं मिररलेस कैमराज यूज कर रहा हूँ तो I will select ultra light. So ये हो गया मेरा सिलेक्शन। सो profile सिलेक्ट करना बहुत जरूरी है। फिर आप जब इसमें अलग-अलग केबल्स लगाना चाहते हैं, जैसे control cables लगाना है आप different type of cameras use करके, तो आपको तीन चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा। नंबर वन, आपको जो कंपेटेबिलिटी लिस्ट है इंटरनेट से जो Moza के साइट पे दी हुई है उसको पहले डाउनलोड करना पड़ेगा। उसमें आप देख सकते हैं कि कौन से कौन से कैमराज आपके बेसिकली कंपेटेबल है उस लिस्ट के अनुसार से। उस कंपेटेबिलिटी चार्ट के एकदम लास्ट एंड पे आपको कैमरा का Firmware दी हुई है, कैमरा का कौन सा एग्जैक्ट Firmware आपको चाहिए, तो that is mentioned. उसको आपको सिलेक्ट करके कैमरा को पहले तो Firmware अपग्रेड करके रेडी करना पड़ेगा। इस चार्ट के सबसे ऊपर में आपको दिखेगा कि Gimbal का कौन सा Firmware लेटेस्ट है, मतलब ये जो चार्ट है according to which particular firmware it is, तो आपको जो Gimbal है आपका Gimbal भी आपका पहले Firmware अपग्रेड करना पड़ेगा। Firmware अपग्रेड करने के लिए Gimbal को हमें Boot mode पे ले, लेके जाना है। तो देखते हैं Boot mode पे जाता कैसे है। Boot mode पे जाने के लिए ये मेन्यू बटन और स्विच ऑन ऑफ बटन एक साथ आप प्रेस करते हैं तो ये Boot mode पे जाता है। Boot mode पे जाने के बाद आपको आपका जो मोबाइल ऐप है, Moza मास्टर ऐप, उससे आप जैसे इसके साथ सिंक करेंगे आपका अपग्रेड ऑटोमेटिकली वो बोलेगा कि should I upgrade the firmware of the gimbal, you go as yes. और आपको जो आपका मोबाइल फोन है इसके करीब रखना है, you can not take it away to other area. And और एक चीज देखना है कि आपकी वाईफाई की नेटवर्क प्रॉपर है, so that the upgrade takes place. अगर अपग्रेड बीच में रुक जाता है by chance for any reason, तो आपको दोबारा से अपग्रेड करना पड़ेगा जब तक कि वो सक्सेसफुल ना हो। अपग्रेड जब तक सक्सेसफुल नहीं होगा आपका Gimbal नहीं चलेगा काम। वो Gimbal की खराबी नहीं है, you just need to once upgrade the software, इसका जो Firmware है उसके बाद ये दोबारा से काम करना शुरू करेगा। फिर in case of your Canon, Nikon, Sony छोड़ के बाकी सारे जो ब्रांड्स के कैमराज हैं उनके लिए आपके जो जब आप इस लिस्ट में देखेंगे उसके फर्स्ट टू कॉलम्स का आपको गौर करना है। जो सेकंड कॉलम है according to that you need to select the cable. उस केबल को आपको सिलेक्ट करके इसमें लगाना है कैमरा के साथ, आपके Gimbal को एक साथ जोड़ना है दोनों को। And you have to select the cable type according to the column one. ये हो गया। In case of the Sony camera, आपको सोनी के जो सेटअप है, सेटअप में यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन है, उसके अंदर जाके उसको ऑटो करना है। You should select the USB configuration to auto and then the rest of the process is all same. So I will show you कि Gimbal में क्या सेटअप करना है। आपने कॉर्ड तो लगा लिया सिलेक्ट करके अकॉर्डिंग टू द लिस्ट, उसके बाद क्या करना है Gimbal में, I will go step by step. So I switch on the gimbal. Boot हो जाने के बाद, Firmware अपग्रेडेड के बाद I switch on the gimbal, I go to the menu. Menu के अंदर सबसे ऊपर वाला जो है कैमरा, मुझे उसके अंदर जाना है। कैमरा के अंदर जाने के बाद I find select, मैं सिलेक्ट के अंदर जाता हूं और यहां से cable type I can actually select. So जो लिस्ट पे दिया जाएगा सेकंड कॉलम पे, फर्स्ट कॉलम पे, उसको मुझे यहां से सिलेक्ट करना है। एंड या your work is done. आपका ये सिंक हो जाएगा, काम करने लगेगा। अच्छा, इसके अलावा समटाइम्स it can happen कि आपका लैंग्वेज चेंज होकर चाइनीज हो गया हो, आपको चाइनीज पढ़ना आता नहीं है। अब आप बाहर दोबारा से लैंग्वेज कैसे सिलेक्ट करेंगे, डिफिकल्ट सिचुएशन। ये चाइनीज आ चुका है, राइट? ठीक है, ये सारा चाइनीज है। अब देखिए मैं कितना इजीली इससे वापस आता हूं। There is a shortcut given, जो सेंटर ये मेन्यू बटन है, इसको तीन बार प्रेस कीजिए, वन टू थ्री, इंग्लिश वापस आ गया। So these are some of the features जो आपको एक्चुअली इसको सेटअप करने के लिए uh, जानना जरूरी था। Now the special shooting modes, उसको बहुत आसान किया गया है इसके अंदर। ये सारे के सारे जो शूटिंग मोड्स है, स्पेशल शूटिंग मोड्स जो है, वो सब एस बटन के अंदर दिया गया है। सो, आप एस बटन अगर वन टाइम प्रेस करेंगे, ये क्विक मोड पे चला गया है, स्पोर्ट मोड जो है। सो क्विक मोड पे मैं जैसे इसको मूव करूंगा, बहुत हाई स्पीड से ये बेसिकली मूव करेगा, Gimbal फॉलो करेगा मेरे मूवमेंट को। So that is quick mode. और इसी एस बटन को अगर हम टू टाइम्स प्रेस करते हैं, सो ये चला जाता है आपका इंसेप्शन मोड पे, यानी 360 डिग्री मोड पे। अभी आपको जॉयस्टिक से इसको घुमाने का कोई जरूरत नहीं, there is a shortcut, आपको जस्ट इसको प्रेस करना है। आप जिस तरफ भी इसे प्रेस करेंगे ऑटोमेटिकली 360 उसी तरफ होगा। You can actually change the speed also. So यहां से आप रोटेट करके आपके ऑपरेशनल स्पीड चेंज कर सकते हैं। और इसी को आप रिवर्स पे अगर घुमाना चाहें, that also you can do by just pressing on the other side.
So that is it. इसमें 360 और 180 के भी मोड्स हैं। ये कहाँ पर काम आता है मैं आपको दिखा दे रहा हूँ एक बार। So now it is like let's say 360, 360 के लिए विच जो पोजीशन में मुझे फाइनल पोजीशन में आना है, जिस पोजीशन पे आना है, I will first of all set it to that very position. So उसके बाद मैं इसको वन टाइम प्रेस करता हूं तो ये घूम कर एग्जैक्टली सेम पोजीशन पे आकर रुकेगा। सो वन टेक ओके करने के लिए ये काम में आता है। अगर मैं कुछ घुमाकर पर्टिकुलर पोजीशन पे ही रोकना चाह रहा हूँ, so this 360 actually helps me there. इसके अलावा आपका जो एस बटन को है, अगर आप थ्री टाइम्स प्रेस करते हैं, वन टू थ्री, तो ये एफ पी वी यानी फर्स्ट पर्सन विजन मोड पे एंटर करता है, जहां पर आप कोई म्यूजिक Video टाइप के शॉट या फिर मान लीजिए आप कोई चेज सीक्वेंस शूट कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली Gimbal इसमें रोल, पैन, टिल्ट अपने आप में ही मूव करेगा, फॉलो करता रहेगा आपके मूवमेंट को, and you can capture that kind of shots very easily. आपका फॉलो मोड्स, डिफरेंट जो फॉलो मोड्स है उसको अगर आप चेंज करना चाहते हैं, जैसे मान लीजिए आपका ऊपर है ये टिल्ट, टिल्ट को रोल या फॉलो करने के लिए आप ऊपर में इस, इसी डायल को ऊपर में टू टाइम प्रेस करेंगे, वो टू टाइम प्रेस करने से लॉक या फिर फॉलो होता रहेगा। अगर आप लेफ्ट के तरफ टू टाइम प्रेस करेंगे तो रोल पे लॉक या फॉलो कर सकते हैं। सिमिलरली जो पैन है वो नीचे के तरफ बॉटम में, क्योंकि ये, ये, ये लिस्ट में भी है, बॉटम में नीचे है, नीचे की तरफ आप वन टू लॉक या फॉलो यहां से कर सकते हैं। सो दैट एंड इसके अलावा आपका ट्रिगर जो है, ट्रिगर के तीन तरह के चीजें हैं। अगर आप इसको प्रेस करके रखते हैं ये ऑल लॉक में आप कर सकते हैं, कहीं पर किसी तरफ ये मुड़ेगा नहीं। आप इसको जब रिलीज करते हैं तब ये मूवमेंट होता है, अदरवाइज अगर आप लॉक कर देते हैं, प्रेस करके रखते हैं तो लॉक रहता है। Total all lock mode directly आप एक्सेस कर सकते हैं यहाँ से। अगर ये कोई लेट्स से ये राइट की तरफ मुड़ा हुआ है, आपको रीसेट करना है पोजीशन पे, you just need to press this two times, one two, और ये पोजीशन पे रीसेट हो जाता है। इवन ये 360 पे भी है, 360 डिग्रीज पे भी है, आप इसको टू टाइम प्रेस करने से ये अपने पोजीशन में वापस आ जाता है। थर्डली अगर आप इसको थ्री टाइम प्रेस करते हैं, वन टू थ्री, तो ये सेल्फी मोड पे जाता है और वापस आने के लिए two time. Okay, so that was all in this video. अगर कुछ और आपको चाहिए और कुछ इंफॉर्मेशन चाहिए ऑन दिस Air2S, कुछ फीचर्स और Functions लेकर, प्लीज कमेंट सेक्शन में डाल दीजिए। I am there to help you all. Thank you so much.